इस वीडियो में हम करेंगे हिंदी साहित्य का इतिहास भाग दो। भाग एक इसका मैं पहले ही करा चुका हूँ, जिसमें हम वीर गाथा काल, भक्ति काल एवं रीति काल पहले ही कवर कर चुके हैं। रीति काल के बाद शुरुआत होती है आधुनिक काल की। तो इस वीडियो में हम कवर करेंगे आधुनिक काल। आधुनिक काल के प्रमुख लेखक, उनकी रचनाएँ एवं पुरस्कार। यह वीडियो उन सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है जिनमें हिंदी विषय आता है। अगर आप चाहते हैं कि मैं हिंदी के किसी और विषय पर भी वीडियो बनाऊँ तो कृपया कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। तो चलिए देखते हैं। आधुनिक काल की शुरुआत 1850 ईस्वी से हुई। इसको गद्यकाल एवं भारतेंदु काल भी कहा जाता है, क्योंकि इसकी शुरुआत भारतेंदु हरिश्चंद्र ने ही की थी। जैसा हम आजकल आधुनिक काल की रचनाओं में देखते हैं, उस तरह लिखने की शुरुआत भारतेंदु हरिश्चंद्र ने पहली बार की थी। इसीलिए रीतिकाल से आधुनिक काल में आने का श्रेय सिर्फ भारतेंदु हरिश्चंद्र को ही दिया जाता है। आधुनिक काल को छह युगों में बांटा गया है। चलिए देखते हैं उनको। पहला युग है भारतेंदु युग। भारतेंदु युग भारतेंदु हरिश्चंद्र के नाम पर पड़ा और इसका श्रेय उनको ही जाता है और भारतेंदु हरिश्चंद्र को ही आधुनिक काल का पिता भी कहा जाता है। दूसरा है द्विवेदी युग। द्विवेदी युग का नाम महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर रखा गया और इसमें जो कवि हुए महावीर प्रसाद द्विवेदी, हजारी प्रसाद द्विवेदी, माखनलाल चतुर्वेदी। तीसरा है छायावादी युग। इसमें जयशंकर प्रसाद हुए और जयशंकर प्रसाद को ही इसका पिता कहा जाता है और इन्हीं के नाम पर छायावादी युग का नाम पड़ा है। दूसरी कवयित्री हुई महादेवी वर्मा। चौथा युग है प्रगतिवादी। प्रगतिवादी में कवि हुए सुमित्रा नंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। पांचवा युग है प्रयोगवादी। इसमें काफ़ी ज़्यादा प्रयोग हुए। इसके कवि हैं अज्ञेय और धर्मवीर भारती। और आधुनिक काल का सबसे आखिरी और जो आजकल हम देखते हैं वो युग है नई कविताएँ। इसमें कुमार विश्वास जैसे कवि आते हैं। तो एक बार फिर से देख लेते हैं कौन से युग का नाम किसके नाम पर पड़ा। कई बार यह परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है। भारतेंदु युग का नाम पड़ा भारतेंदु हरिश्चंद्र के नाम पर, द्विवेदी युग का नाम पड़ा महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर, छायावादी युग का नाम पड़ा जयशंकर प्रसाद के नाम पर। वैसे तो आधुनिक काल में काफ़ी ज़्यादा कवि हैं, लेकिन हम सिर्फ वो ही पढ़ेंगे जो परीक्षाओं में अक्सर पूछे जाते हैं। तो इसका फॉर्मेट इस प्रकार होगा। पहले हम किसी कवि की जीवनी के बारे में पढ़ेंगे, उनके जीवन के बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद हम उनकी प्रमुख रचनाएं देखेंगे जो परीक्षाओं में अक्सर पूछी जाती हैं। पहले सबसे महत्वपूर्ण कवि हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। इन्हीं के नाम पर आधुनिक काल का नाम पड़ा। इनका जन्म 9 सितंबर 1850 वाराणसी उत्तर प्रदेश में हुआ। इनके पिताजी का नाम था बाबू गोपाल चंद्र। वह भी एक कवि थे। इन्होंने 35 वर्ष की अल्प आयु में ही बहत्तर ग्रंथों की रचना कर दी थी और भारतेंदु हरिश्चंद्र को आधुनिक हिंदी साहित्य के पिता के नाम से भी जाना जाता है।
ये तो मैं आपको बता ही चुका हूँ। और इनकी मृत्यु हुई 6 जनवरी अठारह वाराणसी, उत्तर प्रदेश में। और इनका मूल नाम हरीशचंद्र ही था। भारतेंदु इनको उपाधि मिली हुई थी। तो चलिए अब इनकी मुख्य रचनाएँ देखते हैं। ये कविताएँ ही लिखते थे और कुछ नाटक और निबंध भी इन्होंने लिखे हैं। प्रेम मालिका, प्रेम माधुरी, प्रेम तरंग, ये जितनी भी हैं जिनकी प्रेम से शुरुआत हो रही है, ये सभी कविताएँ ही थी इनकी। प्रेम मालिका, प्रेम माधुरी, प्रेम तरंग, प्रेम फुलवारी, भारत दुर्दशा, कृष्ण चरित्र, पूर्ण प्रकाश, चंद्र प्रभा, रत्नावली, अंधेर नगरी नाटक था, ये आपने बचपन में पढ़ा होगा। हिंदी की ज़्यादातर किताबों में अक्सर ये दिया जाता है बचपन में, अंधेर नगरी अनपढ़ राजा। सो अंधेर नगरी इनका ही नाटक था। सत्य हरिश्चंद्र, ये भी आपने पढ़ा होगा, और चंद्रावली। सिर्फ यही इनकी महत्वपूर्ण रचनाएँ हैं जो अक्सर परीक्षाओं में पूछी जाती हैं। चलिए अब अगले कवि को देखते हैं। देवकी नंदन खत्री। इनका जन्म 29 जून 1861 मुजफ्फरपुर, बिहार में हुआ। इनको हिंदी का शिराजी भी कहा जाता है, जो इनको वृंदावन लाल वर्मा ने नाम दिया। इनकी मृत्यु 1 अगस्त 1913 काशी, उत्तर प्रदेश में हुई। चलिए अब इनकी प्रमुख रचनाएँ देखते हैं। इनकी मुख्य रचनाएँ हैं चंद्रकांता, चंद्रकांता संतति, भूतनाथ, काजर की कोठरी, नरेंद्र मोहिनी और अनूठी बेगम। अगले सबसे महत्वपूर्ण कवि हैं शरद चंद्र चट्टोपाध्याय। इनका जन्म 15 सितंबर 1876 देवानंदपुर, पश्चिम बंगाल में हुआ। 1974 में इनके एक उपन्यास चरित्रहीन पर एक फिल्म बन चुकी है और उसके बाद देवदास पर काफ़ी फिल्म बन चुकी हैं। और इनकी मृत्यु 16 जनवरी 1938 पश्चिम बंगाल में ही हुई। चलिए अब इनकी मुख्य रचनाएँ देख लेते हैं जो परीक्षाओं में अक्सर पूछी जाती हैं। इनकी मुख्य रचनाएँ हैं देवदास, जिस पर फिल्म बन चुकी है, चरित्रहीन, जिस पर भी फिल्म बन चुकी है, श्रीकांत, पंडित मोशाय आदि। और मुंशी प्रेमचंद को कौन नहीं जानता। इनका जन्म 31 जुलाई 1880 लम्ही गांव, वाराणसी, उत्तर प्रदेश में हुआ। इनके पिताजी का नाम मुंशी अजायब लाल था और माताजी का नाम आनंदी देवी था। इनकी एक रचना है आंसू, उसका अंग्रेजी में अनुवाद हुआ है गार्डन ऑफ लोनलीनेस के नाम पर। इनकी मृत्यु 8 अक्टूबर 1936 में हुई। चलिए अब इनकी मुख्य रचनाएँ देखते हैं। इनकी रचनाओं को दो भागों में मैंने विभाजित किया है। पहला है प्रसिद्ध उपन्यास, जिसमें है गोदान, गबन, कर्मभूमि, रंगभूमि, सेवा सदन, प्रेमा, वरदान, निर्मला, प्रतिज्ञा। और आखिरी उपन्यास इनका था मंगलसूत्र, जो अधूरा ही रह गया। और इनकी प्रसिद्ध कहानियां हैं पूस की रात, कफन, ईदगाह, बड़े घर की बेटी, मानसरोवर।
मैथिली शरण गुप्त, इनका जन्म 3 अगस्त अठारह सौ छियासी चिरगांव, झांसी, उत्तर प्रदेश में हुआ। इनके पिताजी का नाम सेठ रामचरण था और माताजी का नाम काशीबाई था। उन्नीस सौ चौवन में इन्हें पद्म भूषण अलंकार से सम्मानित किया गया था। इसके अलावा भी इनको काफ़ी पुरस्कार व सम्मान मिल चुके हैं और इनकी एक रचना साकेत पर इनको मंगला प्रसाद पारितोषिक पुरस्कार मिला, जो काफ़ी महत्वपूर्ण समझा जाता है। इनकी एक रचना है भारत भारती, जिसकी प्रेरणा इनको इनके गुरु महावीर प्रसाद द्विवेदी से मिली। इनकी मृत्यु 12 दिसंबर 1964 में हुई, चिरगांव, झांसी, उत्तर प्रदेश में। चलिए अब इनकी मुख्य रचनाएँ देख लेते हैं। इनकी मुख्य रचनाएँ हैं पंचवटी, भारत भारती, जिसकी प्रेरणा इनको इनके गुरुजी से मिली, साकेत, जयद्रथवध, यशोधरा, द्वापर, झंकार, जय भारत, रंग में भंग। अगले महत्वपूर्ण कवि हैं महाकवि जयशंकर प्रसाद। इनका जन्म 30 जनवरी अठारह सौ नवासी ईस्वी वाराणसी, उत्तर प्रदेश में हुआ। इनके पिताजी का नाम था देवी प्रसाद साहू। इनकी मृत्यु 15 नवंबर सन उन्नीस सौ सैंतीस में हुई, सिर्फ 48 वर्ष की अल्प आयु में ही। और जैसा कि मैं पहले आपको बता चुका हूँ, आधुनिक काल के छायावाद की स्थापना जयशंकर प्रसाद ने ही की थी। इन्हीं को छायावाद का पिता माना जाता है। इनकी मुख्य रचनाएँ हैं झरना, आँसू, लहर, कामायनी। इसके लिए इनको पुरस्कार मिल चुका है। इसके लिए इनको मंगला प्रसाद पारितोषिक पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। इसीलिए यह काफ़ी महत्वपूर्ण है और परीक्षाओं में अक्सर पूछ ली जाती है। प्रेम पथिक और इनकी कुछ कहानियां हैं छाया, आंधी, इंद्रजाल, प्रतिध्वनि, आकाशदीप और इनके कुछ प्रसिद्ध नाटक हैं चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, राज्यश्री, ध्रुवस्वामिनी और इनके कुछ प्रसिद्ध उपन्यास तितली, कंकाल, इरावती। इरावती उपन्यास इनका अधूरा ही रह गया था, इसीलिए यह भी महत्वपूर्ण हो जाता है। माखनलाल चतुर्वेदी, इनका जन्म 4 अप्रैल अठारह सौ नवासी ईस्वी बाबई होशंगाबाद होशंगाबाद मध्य प्रदेश में हुआ। इनके बारे में सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उन्नीस सौ चौवन में जब साहित्य अकादमी पुरस्कार की स्थापना हुई थी तो सबसे पहले इन्हीं को साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था इनकी रचना हिम तरंगिणी के लिए। यह कई बार परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है। और यह द्विवेदी युग के कवि थे। इन्हें एक भारत की आत्मा के नाम से भी जाना जाता है। इनकी मृत्यु 30 जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ में हुई। इनकी मुख्य रचनाएँ हैं हिम किरीटिनी, हिम तरंगिणी, युग चरण, समर्पण, कृष्णार्जुन युद्ध, साहित्य के देवता, समय के पांव, अमीर इरादे गरीब इरादे।
सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, इनका जन्म 21 फरवरी अठारह सौ छियानवे मेदिनीपुर जिला पश्चिम बंगाल में हुआ। इनके पिताजी का नाम था पंडित राम सहाय और इन्होंने ही आनंद मठ का हिंदी अनुवाद किया। कई बार परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है। यह काफ़ी क्रांतिकारी कवि थे और इनको छायावादी युग का कवि माना जाता है। इनकी मृत्यु 15 अक्टूबर 1961 प्रयाग, उत्तर प्रदेश में हुई। इनकी मुख्य रचनाएँ हैं, इनकी मुख्य रचनाओं में हैं कुछ कविताएँ, अनामिका, परिमल, गीतिका, कुकुरमुत्ता और कुछ उपन्यास, अप्सरा, अलका, निरुपमा, आराधना, कुछ कहानियाँ, लीली, चतुरी चमार। बस इतनी ही महत्वपूर्ण हैं जो परीक्षाओं में पूछी जाती हैं। सुमित्रा नंदन पंत, इनका जन्म 20 मई 1900 कौसानी, उत्तराखंड में हुआ। इनका बचपन का नाम था गुसाई दत्त। इन्होंने स्वतंत्रता संग्राम में भी काफ़ी योगदान दिया। 1921 में असहयोग आंदोलन में ये शामिल हुए थे और 1930 में नमक सत्याग्रह भी इन्होंने किया था। अब इनके पुरस्कार और सम्मान की बात कर लेते हैं। कला और बूढ़ा चाँद के लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिल चुका है। लोकायतन के लिए इनको सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार मिल चुका है। चिदम्बरा पर इन्हें भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था उन्नीस सौ अड़सठ में। और सुमित्रा नंदन पंत को हिंदी साहित्य का विलियम वर्ड्सवर्थ कहा जाता था और इन्होंने ही नायक अमिताभ बच्चन को नाम अमिताभ दिया था। और इनकी मृत्यु 28 दिसंबर 1977 इलाहाबाद या वर्तमान प्रयागराज, उत्तर प्रदेश में हुई। इनकी मुख्य रचनाएँ हैं वीणा, पल्लव, चिदम्बरा, यह काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती है, युगवाणी, लोकायतन, युगपथ, स्वर्ण किरण, तारापथ, काला और बूढ़ा चाँद, गुंजन, स्वच्छंद, मानसी। महादेवी वर्मा, इनका जन्म 26 मार्च 1907 फर्रुखाबाद, उत्तर प्रदेश में हुआ। इनके पिताजी का नाम गोविंद प्रसाद वर्मा था और माताजी का नाम हेमरानी देवी। इनको काफ़ी पुरस्कारों से सम्मानित किया गया था, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है पद्म भूषण 1956 में मिला एवं ज्ञानपीठ पुरस्कार 1982 में मिला और 1988 में पद्म विभूषण मरणोपरांत इनको दिया गया। और महादेवी वर्मा को मॉडर्न मीरा भी कहा जाता है। महादेवी वर्मा भी छायावादी कवयित्री थीं। इनकी मृत्यु 11 सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी प्रयाग, उत्तर प्रदेश में हुई। इनकी मुख्य रचनाएँ हैं दीपशिखा, मेरा परिवार, स्मृति की रेखाएँ, यामा। यामा काफ़ी महत्वपूर्ण है। श्रृंखला की कड़ियाँ, अतीत के चलचित्र, यह भी परीक्षाओं में पूछ ली जाती है। नीरजा, निहार, रशिम, गिल्लू, ये सभी की सभी महत्वपूर्ण हैं।
हजारी प्रसाद द्विवेदी, इनका जन्म 19 अगस्त 1907 बलिया जिला उत्तर प्रदेश में हुआ। इनके पिताजी का नाम पंडित अनमोल द्विवेदी था। और जैसा कि नाम से ही पता चल जाता है, हजारी प्रसाद द्विवेदी द्विवेदी युग के कवि थे और इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था 1973 में और पद्म भूषण से भी इनको नवाजा जा चुका है। और जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूँ, द्विवेदी युग का नाम महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर ही पड़ा है। इनकी मृत्यु 19 मई उन्नीस सौ उनासी दिल्ली में हुई। इनकी मुख्य रचनाएँ हैं सूर साहित्य, बाणभट्ट, कबीर, अशोक के फूल, हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल, नाथ संप्रदाय, पृथ्वीराज रासो। हरिवंश राय बच्चन, इनको तो आप सभी जानते ही होंगे, ये हैं अमिताभ बच्चन के पिताजी। इनका जन्म 27 नवंबर 1907 इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश में हुआ। इनके पिताजी का नाम था प्रताप नारायण श्रीवास्तव, माताजी का नाम था सरस्वती देवी। और इनके पुत्र अमिताभ बच्चन को तो आप सभी जानते ही होंगे। इनको काफ़ी पुरस्कारों से सम्मानित किया जा चुका है। इसमें सबसे महत्वपूर्ण है साहित्य अकादमी पुरस्कार जो उन्नीस सौ अड़सठ में इनको मिला। और इनके बारे में एक बात यह है जो काफ़ी कम लोगों को पता है कि ये सेना में लेफ्टिनेंट के पद पर रह चुके हैं और इनकी मृत्यु हुई 18 जनवरी 2003 मुंबई, महाराष्ट्र में। इनकी मुख्य रचनाएँ हैं जो परीक्षाओं में पूछ ली जाती हैं, मधुशाला, मधुबाला, मधुकलश, तेराहार, निशा निम, निशा निमंत्रण, मेघवेद, जनगीता, दो चट्टाने। अगले महत्वपूर्ण कवि हैं रामधारी सिंह दिनकर। इनका जन्म 23 सितंबर 1908 सिमरिया मुंगेर, बिहार में हुआ। इनके पिताजी का नाम श्री रवि सिंह और माताजी का नाम श्रीमती मनरूप देवी था। और इनके बारे में सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इनको भारत के राष्ट्रकवि का दर्जा प्राप्त है। इनको ही भारत के राष्ट्रकवि के रूप में माना जाता है। इनको काफ़ी पुरस्कार मिल चुके हैं, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है संस्कृति के चार अध्याय के लिए साहित्य अकादमी तथा उर्वशी के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार। इनकी मृत्यु 24 अप्रैल 1974 चेन्नई, तमिलनाडु में हुई। इनकी मुख्य रचनाएँ हैं रश्मिरथी, उर्वशी, यह काफ़ी महत्वपूर्ण है, कुरुक्षेत्र, संस्कृति के चार अध्याय, परशुराम की प्रतिज्ञा, हुंकार, हाहाकार, चक्रव्यूह, आत्मजयी, वाजश्रवा के बहाने। मोहन राकेश, इनका जन्म 8 जनवरी 1925 अमृतसर, पंजाब में हुआ। इनके बारे में सबसे खास बात यह है कि इनको नई कहानी आंदोलन का पिता माना जाता है, उसका नायक माना जाता है इनको, और इनको अधिकांश लोग उस दौर का महानायक मानते हैं। इनको उन्नीस सौ अड़सठ में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। इनकी मृत्यु हुई 3 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर नई दिल्ली में। इनकी कुछ मुख्य रचनाएँ, उपन्यास एवं नाटक हैं अंधेरे बंद कमरे, अंतराल, न आने वाला कल, कांपता हुआ दरिया, कई एक अकेले, आषाढ़ का एक दिन, लहरों के राजहंस, आधे अधूरे। धर्मवीर भारती, इनका जन्म 25 दिसंबर 1926 इलाहाबाद, वर्तमान प्रयागराज, उत्तर प्रदेश में हुआ। इनके पिताजी का नाम था चिरंजीवी लाल वर्मा, माताजी का नाम था चंदा देवी। यह प्रयोगवादी युग के कवि माने जाते हैं। इनकी मृत्यु हुई 4 सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे मुंबई, महाराष्ट्र में। इनकी मुख्य रचनाएँ हैं उपन्यासों में गुनाहों का देवता, सूरज का सातवां घोड़ा, निबंध, ठेले पर हिमालय है। काव्य रचना, अंधा युग, ठंडा लोहा, कहानी, मुर्दों का गाँव, बंद गली। और आधुनिक काल के सबसे आधुनिक कवि हैं डॉक्टर कुमार विश्वास। इनको तो आप सभी जानते ही होंगे। इनका जन्म 10 फरवरी 1970 पिलखुवा, उत्तर प्रदेश में हुआ। इनके पिताजी का नाम डॉक्टर चंद्रपाल शर्मा है और माताजी का नाम श्रीमती रमा शर्मा है। इनको काफ़ी अलग अलग प्रकार के पुरस्कारों से सम्मानित किया जा चुका है। काव्य कुमार पुरस्कार, डॉक्टर सुमन अलंकरण, साहित्यश्री। लेखक धर्मवीर भारती ने डॉक्टर विश्वास को इस पीढ़ी का सबसे ज़्यादा संभावनाओं वाला कवि कहा है और हिंदी गीतकार नीरज जी ने इन्हें निशा नियामक की संज्ञा दी है। और मशहूर हास्य कवि डॉक्टर सुरेंद्र शर्मा ने इन्हें इस पीढ़ी का एकमात्र आईएसओ कवि कहा है। चलिए अब इनकी रचनाएँ देख लेते हैं। इनकी मुख्य रचनाएँ हैं एक पगली लड़की के बिन, कोई दीवाना कहता है, यह तो आपने सुनी होगी, फिर मेरी याद, जो इन्होंने 2019 में ही लिखी है। चलिए अब आधुनिक हिंदी साहित्य के पुरस्कार देख लेते हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण पुरस्कार है ज्ञानपीठ पुरस्कार। इसके संस्थापक हैं श्री साहू शांति प्रसाद जैन। ज्ञानपीठ पुरस्कार हिंदी साहित्य का दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार माना जाता है। ज्ञानपीठ पुरस्कार 22 भाषाओं में दिया जाता है जो हमारे संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल हैं। इस पुरस्कार में 11 लाख की राशि दी जाती है। तो अब हम देखेंगे हिंदी में किस किस को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिल चुका है और अक्सर इन्हीं की रचनाएँ परीक्षाओं में पूछी जाती हैं। सबसे पहले हिंदी के कवि हैं सुमित्रा नंदन पंत, जिनको चिदम्बरा पर उन्नीस सौ अड़सठ में ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। दूसरे रामधारी सिंह दिनकर, इनको उर्वशी पर मिला उन्नीस सौ बहत्तर में। और तीसरे हैं सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन, जिनको अज्ञेय के नाम से जाना जाता है। इनको मिला है कितनी नावों में कितनी बार पर ज्ञानपीठ पुरस्कार उन्नीस सौ अठहत्तर में। और महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है यामा पर उन्नीस सौ बयासी में। और महादेवी वर्मा के बाद ज्ञानपीठ पुरस्कार संपूर्ण साहित्य पर दिया जाने लगा। उसके बाद जितने भी कवि हैं उनके जीवन भर के योगदान पर उनको ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाने लगा। तो नरेश मेहता हुए, इनको इनके संपूर्ण साहित्य पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। निर्मल वर्मा हुए, कुंवर नारायण को 2005 में मिला, अमरकांत को 2009 में, श्रीलाल शुक्ल को 2009 में, केदारनाथ सिंह को 2013 में, कृष्णा सोबती को 2017 हिंदी में मिला और 2018 में मिला अमिताभ घोष को। यह हिंदी कवि नहीं थे, लेकिन यह भी परीक्षाओं में पूछा जा सकता है क्योंकि यह पहले अंग्रेजी के लेखक हैं जिनको ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजा गया है। अब कुछ और महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं ज्ञानपीठ पुरस्कार के बारे में। गोविंद शंकर कुरूप जो मलयालम भाषा के कवि हैं, यह पहले कवि हैं जिनको ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया 1965 में। और 2019 का पचपनवां संस्करण ज्ञानपीठ पुरस्कार का मिला अकीतम अच्युतन नंबूथरी, जो कि मलयालम भाषा के कवि हैं। आई होप अब आपको सब कुछ अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं हिंदी पर किसी और विषय पर कोई वीडियो बनाऊं तो नीचे कमेंट कर कर उसका नाम बता दीजिए। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।